गर्मियों के मौसम में रसोई में कई ऐसी चीजे दिखने लगती है जो हमें गर्मी से बचाने में मदद करती है इनी में से एक है सत्तू सत्तु से बने ड्रिंग का इन दिनों में खुब सेवन किया जाता है गर्मियों की हिट से भी पचाने और शरीर को तरो ताजा रखने भी भी मदद करता है सत्तु बेसिकली फ्लार है आटा है जो बनता है रोस्टेट चना से जिसमें बहुत मात्रा में हाई प्रोटीन और हाई फायबर होता है जब आप पीस्ते हो तो मिलता है चना आटा और इसके पैकेट भी अवेलेबल होते है सत्तु के आटे का उपयोग आप पराठे में स्टफिंग करके या लिट्टी में भी इसका उपयोग कर सकते है ये रेसिपे में दो तरीके से आपको बताने वाली हूँ एक है स्वीट और एक है सेवरी दो ग्लास में दो दो चमज सत्तु पाउडर एड़ करेंगे इसके बाद दोनो ग्लास में एड़ करेंगे रिफ्रेशिंग के लिए पुदिना के पत्ते आपको पुदी नकल फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप स्कीब भी कर सकते है थोड़ा सा खट्टापन लाने के लिए हमें आड़ करना होगा इसमें आधाधा निम्बू का रस तो हमें यहाँ दो फ्लेवर के सत्तू बनाने हैं तो एक में जाएगा चीनी और एक में नमक थंड़ा थंड़ा पानी आपको आइस क्यूब्स एड़ करने हो तो आप कर सकते हैं लेकिन सोच रहे होंगे कि बच्चों को इतना थंड़ा कैसे पिलाएं तो आप नॉर्मल पानी बे भी यह पी सकते हैं अभी इसको अच्छे से स्टर करेंगे तो तयार है हमारा सत्तू एनरजी ड्रिंग तो कैसी लगी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज चाइनल को सब्सक्राइब लाइक शेर करना मत बुलिए थेंक्यू फो वाचिंग आवर वीडियो